हेलो स्टूडेंट्स, ये 2024 में बोर्ड में आया हुआ ट्वेल्थ का एमसीक्यू है। तो इसमें देखिए इफ़ ये मैट्रिक्स दिया हुआ है x plus y two five x plus x y equal to दूसरा matrix six two five eight, then value find करनी है twenty four by x plus twenty four by y की। ये ऑप्शन दिए हुए हैं चार। तो अब देखिए इसमें ये जो दोनों मैट्रिक्स दिए हुए हैं, इसका ये जैसे फर्स्ट एलिमेंट है, ये फर्स्ट एलिमेंट के इक्वल होगा, तो हम लिख सकते हैं कि x plus y equal to six, और ये जो एलिमेंट है एक्स वाई, ये इसके एट के इक्वल होगा, तो हम इस से रिलेशन ले सकते हैं x y equal to eight, और बाकी टू टू के इक्वल और फाइव फाइव के इक्वल तो है ही, ठीक है। अब ये हमारे पास दो इक्वेशन हो गई, ये मान लीजिए फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकंड इक्वेशन। अब मोस्टली बच्चे इसमें क्या करने लग जाते हैं, सब्सटीट्यूशन कराने लग जाते हैं। जैसे यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल ली एट बाई वाई और वो दूसरे वाले में पुट करा के और उस तरह से सॉल्व किया। तो उस केस में क्या होता है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जाएगा और और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट, काफ़ी लेंथी हो जाता है, ठीक है। तो इसका देखिए ईजी मेथड क्या रहेगा, हम यहाँ पे सीधा फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन से डिवाइड करा देंगे, first equation divide by second equation. तो ये हो जाएगा x प्लस वाई जो है इसके डिवाइड में एक्स वाई आएगा, दोनों के अपॉन में अलग अलग भी स्प्लिट कर सकते हैं, x y x y equal to six upon eight. और अब देखिए x से x कट हो गया, वन बचा, y से y कट हो गया, ऊपर वन, ये रिलेशन आ गई one by y plus one by x equal to, इसे भी कट कर लेते हैं टू से, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, ये आ गया थ्री बाय फोर। अब यहाँ पे देखिए जो हमें लाना है twenty four by x plus twenty four by y, इसमें और जो हमारे पास अभी आया हुआ है one by y plus one by x, इसमें सिर्फ ऊपर ट्वेंटी फोर का डिफरेंस है। तो हम इस पूरी इक्वेशन को, ये जो इक्वेशन आई है, इस पूरी इक्वेशन को अगर जो है मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फोर कर दें ऑन बोथ साइड, तो ये रिलेशन हो जाएगी ट्वेंटी फोर बाय वाई भी लिख सकते हैं पहले या एक्स भी लिख सकते हैं, वो तो एक ही बात है। तो एक्स पहले लिख लेते हैं और ट्वेंटी फोर बाय वाई बाद में, equal to three by four जो है उसको भी ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करना है, बोथ साइड है। ना फोर को ट्वेंटी फोर से कट करेंगे, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर एंड सिक्स थ्री जा एटीन, तो ये ट्वेंटी फोर बाय एक्स और ट्वेंटी फोर बाय वाई के सम की वैल्यू आ गई हमारे पास एटीन, और ये हो गया हमारा D part. Thank you so much for watching.